कोविड के बाद से धीरे धीरे बाईपैप का चलन बहुत बढ़ता जा रहा है। हम वेंटिलेटर पे ज़्यादा मरीजों को रखने के बाद अब हमने इतना एक्सपीरियंस कमाया कोविड में कि हम बहुत सारे पेशेंट्स को बाईपैप पे मैनेज करने लग गए हैं। पर कोविड में ही हमने तमाम तरह के मरीजों को बाईपैप पे रखा, अजीब अजीब से अलग अलग तरह के मास्क लगाए और उसी में हमने कुछ बहुत सारी गलतियां भी सीख ली जो हमारे पेशेंट्स को अब तकलीफ़ देने लग गई हैं। कोविड में ये सारी बहुत गलतियां हुई, लेकिन कोविड में क्या हम मान के ही चलते थे कि हाँ मरीज़ तो सिक है और शायद नहीं ही बचेगा, तो हम कभी कॉज ढूंढने गए नहीं। पर मैं अब भी देखता हूँ अपने अस्पतालों में, आईसीयूज़ में लोग ये कॉमन मिस्टेक्स एवरी डे करते हैं। मैं डॉक्टर सुबोध चतुर्वेदी हूँ और ये प्लेटफॉर्म है Clinical Guruji का। ये लेक्चर मेरे NIV course में जाएगा, जो कि हमने एक छोटा सा कोर्स बना रखा है नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन का। यदि आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आप NIV course में हैं तो फिर तो कोई बात ही नहीं है। तो कुछ कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हम NIV mask लगाने में करते हैं, आपने भी की होंगी पर आपको पता नहीं होगा। तो आज एक बार सुलझाएंगे और यकीन मानो आप ये लेक्चर सुन के कहोगे कि हाँ सर ये नहीं पता था, अच्छा हुआ आपने बता दिया। शुरू करते हैं। जब भी आप किसी को बाईपैप लगाते हो तो दो तरीके से लगाते हो। बाईपैप का मुख्य पर्पस क्या है? मरीज को सांस देना, मरीज के अंदर तक हवा पहुंचाना। और बाईपैप जिस मरीज को लगता है अक्सर वो इतना कॉन्शियस होता है कि वो खुद सांस ले रहा हो। यदि अनकॉन्शियस पेशेंट है कंप्लीटली तो आप उसे बाईपैप नहीं लगाओगे, आप उसे इंट्यूबेट करोगे और वेंटिलेटर पर डाल दोगे। लेकिन बाईपैप वाला मरीज कंपैरेटिवली कॉन्शियस होता है। तो बाईपैप आप यूजुअली दो तरीके से लगाते हो। एक तो आप वेंटिलेटर मशीन के थ्रू लगाते हो और दूसरे पोर्टेबल बाईपैप्स होते हैं। दोनों के ही अपने अपने कुछ फ़ायदे नुकसान हैं, वो आपको ऑलरेडी पता है, फिर भी एक बार इन्यूमरेट कर देता हूँ। जब भी कभी आप वेंटिलेटर मशीन पे किसी को बाईपैप लगाते हो तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि उसमें ऑक्सीजन कनेक्टेड होती है, आप हंड्रेड परसेंट की एफ I O two भी दे सकते हो। दूसरी बात कि जितने बड़े-बड़े मोड्स वेंटिलेटर में अवेलेबल होते हैं वो सारे मोड्स आपको यहाँ नॉन इन्वेजिव में भी मिल जाते हैं। तीसरी चीज़ कि आपको मॉनिटर पे हर चीज़ दिखती है। वेंटिलेटर के स्क्रीन पे आपको कितना टाइडल वॉल्यूम जा रहा है, कितना रेट जा रहा है, यदि E T C O two connected है तो कितना जा रहा है, वो सब भी दिखता है। नुकसान ये कि ये चीज़ केवल आई सी यू में लग सकती है, तो आपको एक आई सी you setup चाहिए। ऊपर वाला जो डब्बा है उसे आप वार्ड में भी लगा दो, घर में भी लगा दो और वो काम करता है। नुकसान ये कि उसमें आप हंड्रेड परसेंट एफ I O two नहीं दे सकते, आपके मोड्स लिमिटेड हैं, आपकी मॉनिटरिंग ग्राफिक्स वगैरह की बहुत लिमिटेड है, पर बड़ी हैंडी कैरिएबल चीज़ है, इवन बैटरी पे चल जाती है। तो इन दोनों ही चीज़ों को हम मरीज के साथ कनेक्ट करते हैं और अलग-अलग तरीके से कनेक्ट करते हैं और उसमें एक बड़ी गड़बड़ होती है। क्या गड़बड़ होती है वो समझाता हूँ।
जब भी कभी हमें पेशेंट को वेंटिलेटर से आ, मरीज के साथ कनेक्ट करना है बाईपैप के थ्रू, मतलब नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन हम देंगे वेंटिलेटर मशीन के थ्रू पेशेंट को, तो वेंटिलेटर के साथ जब ट्यूबिंग यूज होती है तो दो ट्यूब वाली, मतलब डबल लिम्ब ट्यूब होती है जिसमें दो टांग होती है, एक इंस्पिरेटरी लिम्ब होता है, एक एक्सपिरेटरी लिम्ब होता है, और वो जाके मरीज के फेस पे फिक्स हो जाता है। जबकि जो डब्बे वाला बाईपैप है उसके साथ यूजुअली एक सिंगल ट्यूबिंग आती है और ये सिंगल ट्यूबिंग मरीज के फेस पे कनेक्ट हो जाती है। तो या तो डबल ट्यूबिंग या सिंगल ट्यूबिंग हम मरीज के साथ कनेक्ट करते हैं। और इसमें एक छोटी सी फिजियोलॉजी की चीज आपको समझने की है। क्या समझना है? देखो, जब भी कभी आप किसी को बाईपैप लगा रहे हो, वो भी वेंटिलेटर से, तो वेंटिलेटर क्या करता है, उसकी एक लिम्ब सांस देती है, मरीज के अंदर सांस जाती है और फिर वो सांस दूसरे लिम्ब से बाहर आके और स्केवेंजिंग पोर्ट से और उससे बाहर निकल जाती है। फिर से एक, एक लिम्ब से सांस अंदर गई इंस्पिरेटरी और दूसरे से सांस बाहर निकल गई। कैसे पता चलता है मरीज को कि कौन सा इंस्पिरेटरी कौन सा एक्सपिरेटरी? एक तरफ से कंटिन्यूअसली हवा आ रही होती है, तो मरीज जब सांस छोड़ता है तो उस, अ, उस लिम्ब में तो सांस छोड़ नहीं सकता जहां से आ रही है, तो ऑटोमेटिकली जो खाली वाला पोर्ट है या जो खाली वाली टांग है उसी में सांस जा पाती है। ये हुए दो लिम्ब वाले वेंटिलेटर। सिंगल लिम्ब वाले में क्या होता है, मरीज सांस छोड़ता कैसे है? इससे आ तो गई पर बाहर कैसे निकलेगी? इसके लिए दो तरह के मास्क बनते हैं। एक को हम कहते हैं नॉन वेंटेड मास्क, मतलब जो कंप्लीटली जिसमें कोई छेद नहीं होता, जो एयर टाइट हो जाता है, बस मरीज के फेस पे जाके फिक्स होता है और फिर उसमें से हवा निकलने की कोई जगह नहीं होती। और दूसरा मास्क होता है वेंटेड मास्क, जिसमें कि कुछ छेद होते हैं। और तुम कौन सा किस में लगाओगे, इसमें हमेशा लोग गड़बड़ करते हैं, क्योंकि हम क्या करते हैं, हम अपने नर्सिंग स्टाफ को बोल देते हैं कि इसको बाईपैप लगा दो। अब उस बेचारे को जो मास्क मिलता है वो कनेक्ट कर देता है और लगा देता है। और अक्सर इसमें ये मास्क उल्टे लगाए जाते हैं, उल्टे इन the sense कि नॉन वेंटेड जहां लगना चाहिए वो वेंटेड को लग जाता है और वेंटेड जहां लगना चाहिए वो नॉन वेंटेड को लग जाता है। तो कौन सा कहां लगेगा अभी समझाता हूं एक मिनट में। जब मरीज वेंटिलेटर से दो टांग के सर्किट से सांस ले रहा है तो एक टांग से हवा आ रही है, एक टांग से हवा वापस जा रही है। इस मास्क में छेद की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मरीज के पास सांस लेने के लिए अलग रास्ता है, सांस छोड़ने के लिए अलग रास्ता है। तो बिना छेद का मास्क यानी नॉन वेंटेड मास्क कब लगेगा? जब वेंटिलेटर से ड्यूअल लिम्ब सर्किट कनेक्टेड है।
और जब मरीज एक सिंगल लिम्ब से सांस ले रहा है, एक सिंगल पाइपलाइन से हवा आ रही है, तो हवा आएगी तो उससे, लेकिन जब मरीज सांस छोड़ रहा होगा तब वो हवा यहाँ पे छोटे-छोटे से छेद बने होते हैं उनसे निकल जाती है, क्योंकि ये वेंटेड मास्क है। वापस उसी, अ, उसी पोर्ट में क्यों नहीं जाती? क्योंकि वहाँ से कांस्टेंट ई पैप आ रहा है, वहाँ से कांस्टेंट हवा का प्रेशर आ रहा है। तो मरीज जब सांस लेता है तो यहाँ से खींचता है, लेकिन जब छोड़ता है तो इसमें नहीं छोड़ पाता, यहाँ पे बने हुए छोटे-छोटे छेदों से वो हवा बाहर निकल जाती है। कभी-कभी इन्हीं छेदों की जगह पे एक अलग से छोटा सा कनेक्टर दे दिया जाता है जिसमें कि ओपन छेद रहते हैं और उससे हवा बाहर निकल जाती है। लेकिन कभी-कभी बेचारे मासूम नर्सिंग स्टाफ उनको पता नहीं होता, वो कहते हैं गलत सर्किट आ गया है, गलत पाइपलाइन आ गई है, तो वो उसको डायनाप्लास्ट से कस देते हैं कि सर इसमें लीकेज है। ये चीज़ डेलिबरेटली लीक करने के लिए ही बनाई गई है ताकि सांस एक तरफा अंदर जाए, लेकिन जब मरीज सांस छोड़े तो इस लीकेज में से निकल जाए या इस वेंट में से निकल जाए। तो वेंटेड मास्क कहाँ लगाओगे? जब सिंगल पाइपलाइन का पोर्टेबल वेंटिलेटर है। और नॉन वेंटेड मास्क कहाँ लगाओगे? जब ड्यूअल पाइपलाइन का वेंटिलेटर मशीन है। तो सिंगल पोर्टेबल के साथ में वेंटेड मास्क और ड्यूअल पाइपलाइन के साथ में वेंटिलेटर वाला नॉन वेंटेड मास्क। तो ये नॉन वेंटेड और वेंटेड मास्क। फिर से नॉन वेंटेड मास्क केवल डबल लिम्ब के आईसीयू वेंटिलेटर के साथ में, सिंगल लिम्ब के बाईपैप सीपैप के साथ में नहीं करना। वेंटेड मास्क सिंगल लिम्ब के सर्किट के साथ और उसके साथ नहीं। फिर एक बार रिवाइज करूं क्या? नहीं ना, आ गया ना सबको अब तो। तो NIV के मास्क नॉन वेंटेड जिनमें कोई एंट्रेनमेंट वॉल्व नहीं होता, ड्यूअल लिम्ब पेशेंट सर्किट में, और सिंगल लिम्ब में वेंटेड मास्क। बहुत छोटी सी चीज़ है पर यकीन मानो ज़्यादातर लोगों को नहीं आती। अगर आप बहुत अच्छे आईसीयू डॉक्टर हो तो आपको ये ऑलरेडी पता होगा, नहीं तो हो सकता है कि आज शायद मैंने आपको एक नई चीज़ सिखाई हो। अगली बार से ध्यान देना, खुद अपनी आंख के सामने लगवाना, देखना कि वेंटेड मास्क है कि नॉन वेंटेड मास्क है। चलो आगे के लेक्चर में फिर मिलेंगे।